कि अधिक यहां पर पर है कि कितने टाइम जो है वह हो एक नूटन के परादर होता है तो यहां पर यहां पर नूटन है यह नूटन है यह नूटन का एसाई यूनित है अब अगर हम इसको सीजर्स में लिखना चाहें तो हमें नहीं अगर पता है हम उसका सबसे पहले इक्वेशन लिख लीजिए फर्मुला एफ इपॉल्ट टू एम ठीक है तो एम क्या मार्स इसको क्या लिखेंगे ग्राम एसलेशन यानि सैंटी मीटर पर सेकेंड सकते हैं अब यह न्यूटन कैसा यूनिट कितना हो जाएगा तो क्या होज़ेगा वान केजी मीटर पर सेकेंड अस्ट्वाइब आदर्वाइस वान केजी मीटर इंवर्स टू ठीक है अब हमें क्या Fund करना है कि वर्न कि अच्डा हमें कन सखाता है कि जिसका मेरू हमें पता नहीं उसे खर इक जेडल एक्ष्ड बनारा के उसको क्या की यह सॉल्ट कर लिजी तो यहां पर हम लोग कर लहें है एक्स दाइम equal to how many newton तो देखिए यहां कितना लिखा हुआ है one newton ठीक है अब हमें x परिंट करना है तो x equal to one newton upon dime ठीक है अब one newton means what one kg meter inverse two upon time gram centimeter inverse two ठीक है यहाँ से time second second cancel हो जाएगा अब one kg अब देखिए यह सारा unit है बट हमको क्या चाहिए number चाहिए तो सारे unit को हम लो क्या करेंगे number पे convert करेंगे to kg तो 1 kg equal to one thousand gram टीक है और one meter equal to hundred centimeter upon gram into centimeter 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 or cancel gram gram क्या हो जाएगा cancel तो क्या मिले का हमको three or two यानि ten to the power five therefore x का value कितना गया आश्का है 10 to the power five गया यानि आप इस formula को लगा क्या हम लिख सकते हैं therefore one newton equal to x का value कितना पुट करेंगे 10 to the power five और इदा हमारा क्या हो जाएगा dime ठीक है one newton equal to 10 to the power five dime कर दो प्रैंगे कर दो lagक मने द audंगे 10 to the power five 15 ability experience